अगर आप इंजीनियरिंग करना चाहते हो और, और आप अच्छे कॉलेज को चूज़ नहीं करते हो तो फिर आपको इंजीनियरिंग से उतना फ़ायदा नहीं हो पाएगा जितना कि आप एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज से सेम ट्रेड लेके करते। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बिहार इंजीनियरिंग में कौन-कौन से ऐसे अच्छे कॉलेजेस हैं और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिन पे एक अच्छा कॉलेज डिसाइड करना चाहिए। ओके, एक वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, चैनल पर आप जाके भी उसे देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है कि एक अच्छा कॉलेज कैसे डिसाइड करना चाहिए। ओके, कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि एक अच्छे कॉलेज डिसाइड करने में आपकी मदद करते हैं। तो वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो उसे पहले देख लें फिर इसको देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं लिस्ट बताने वाला हूं कि कौन सा कॉलेज आपको टॉप प्रायोरिटी पे रखना है, कौन सा कॉलेज सेकंड प्रायोरिटी पे रखना है। तो यहाँ पे जो है वो लिस्ट मैं बताऊंगा और कौन-कौन से फैक्टर्स पे मैंने ये जो कॉलेज का लिस्ट जो है वो डिसाइड किया है वो सभी मैंने उस वीडियो में बता दिया था। ओके, तो इस उसके उसके बाद बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि हमें एक नया वीडियो चाहिए ताकि कॉलेज की लिस्ट उन्हें मिल जाए, ताकि वो अपना काउंसलिंग उस लिस्ट के हिसाब से कर सकें। तो ये लिस्ट मैंने बनाई है और उन सभी स्टूडेंट्स को मैं धन्यवाद बोलना चाहूँगा जो कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं और हमारे चैनल को लगातार ही सपोर्ट करते आ रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो वो मीन्स सीक्वेंस वाइज मैं बता रहा हूँ इंक्रीजिंग ऑर्डर में। Okay, means first to second ऐसे ऑर्डर में मैं कॉलेज की लिस्ट बताऊंगा कि देखिए फर्स्ट नंबर पे यूजुअली बच्चे भागलपुर और एमआईटी में भरना में कंफ्यूज रहते हैं और एमआईटी और भागलपुर इस दोनों में से आपको जो पसंद आता है आप आप उसे भर लीजिए। ओके, आपको जो पसंद आता है आप उसे भर लीजिए, इसमें मैं कुछ नहीं करना चाहूँगा। लेकिन या तो आप एमआईटी भरिए नहीं तो भागलपुर भरिए। ओके, यूजुअली भागलपुर में ट्रेड्स ज़्यादा हैं, इसकी कैंपस एरिया भी ज़्यादा है और ये थोड़ा रिनाउंड कॉलेज भी है, तो मैंने इसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखा है। ओके, तो भागलपुर को मैंने फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखा है, सेकंड प्रायोरिटी पे मैंने एमआईटी को रखा है। ओके, थर्ड प्रायोरिटी पे मैंने गया इंजीनियरिंग कॉलेज रखा है। ओके, देखिए मैं कॉलेज का एग्जैक्ट पूरा नाम तो नहीं जान रहा हूँ, जैसे देखिए कोई है गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज, कोई है गया कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, तो ये सभी मैं एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा कि कॉलेज का नाम क्या है, लेकिन मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज बता दे रहा हूँ, आप वहाँ से फिर अपना चूज़ कर लेना। ओके, तो फर्स्ट नंबर पर भागलपुर हो गई, सेकंड नंबर पर एमआईटी हो गई, थर्ड नंबर पर गया। ओके, थर्ड नंबर पर गया, फोर्थ नंबर पर NCE Chandi, okay NCE Chandi Nalanda की। उसके बाद फोर्थ नंबर पे आप मोतिहारी मोतिहारी या फिर दरभंगा रख सकते हैं। ओके, फोर्थ नंबर पे मोतिहारी या फिर दरभंगा। फिर जो आती है फिफ्थ नंबर पे यही मोतिहारी या दरभंगा में से कोई आ जाएगी। तो फिर उसके बाद सिक्स नंबर पे आती है Chhapra. Okay, L N J P I T Chhapra, L N J P I T Chhapra. उसके बाद जो आती है वो आती है पूर्णिया। ओके, पूर्णिया। उसके बाद आती है सासाराम। सासाराम आप सभी जो है वो कॉपी पे नोट करते जाएं। अगर अभी तक आपने कॉपी कलम नहीं निकाला है तो प्लीज़ कॉपी कलम निकाल लें, और ये जो मैं सीक्वेंस बता रहा हूँ इस सीक्वेंस में भी आप इसे नोट कर सकते हैं। ओके, तो एक बार मैं फिर से शुरुआत से बता दूँ, अगर आपने कॉपी कलम नहीं निकाला है तो वीडियो को पॉज करें और फिर जो है वो सीक्वेंस वाइज लिख ले। देखिए सबसे पहले आ गई भागलपुर, सेकंड नंबर पर आ गई एमआईटी, थर्ड नंबर पर गया, फोर्थ नंबर पर एनसी चंडी, फिफ्थ नंबर पर एमसी मोतिहारी, सिक्स नंबर पर दरभंगा, सेवेंथ नंबर पर L N J P I T.
छपरा, उसके बाद सॉरी मैं सीक्वेंस थोड़ा मीन्स नंबरिंग भूल गया, लेकिन छपरा के बाद आप पूर्णिया को रख सकते हो, पूर्णिया के बाद सासाराम, ओके सासाराम के बाद बख्तियारपुर। देखिए बख्तियारपुर का अभी नया नया कैंपस बना है, लेकिन ये थोड़ा विलेज साइड में पड़ता है, लेकिन कोई बात नहीं, मीन्स कॉलेज बहुत अच्छा है, न्यू बिल्डिंग बहुत अच्छी बनी है इसकी, ओके बख्तियारपुर और उसके बाद सुपौल। ये जो लिस्ट बताई मैंने, ये सभी कॉलेजेस को आप टॉप प्रायोरिटी में अपने रख सकते हो, ओके ये सभी कॉलेजेस जो मैंने बताई इसको आप टॉप प्रायोरिटी में रख सकते हो। एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूँ, आप ध्यान से सुन लो और एक बार मैच कर लो अपना। देखिए फर्स्ट नंबर पे हो गई भागलपुर, सेकंड नंबर पे एमआईटी, थर्ड नंबर पे गया, फोर्थ नंबर पे एनसी चंडी, फिफ्थ नंबर पे एमसी मोतिहारी, सिक्स नंबर पे दरभंगा, सेवेंथ नंबर पे L N J P I T Chhapra से सेवेंथ सेवेंथ और एट्थ जो भी हो, पूर्णिया, पूर्णिया के बाद सासाराम, सासाराम के बाद बख्तियारपुर, बख्तियारपुर के बाद सुपौल। ओके, अब इतनी कॉलेजेस की लिस्ट जो है वो आपने भर ली, इन सभी की परमानेंट कैंपस भी है, हॉस्टल भी है, तो इसके लिए आपको कोई चिंता नहीं करनी है। अब आते हैं उन कॉलेजेस की जो कि नए खुले हुए हैं और इन सभी में आपको कौन पहले भरना चाहिए। देखिए इसके बाद जो अगर मैं बात करता हूँ तो आप सभी को जो है वो सबसे पहले में भरना चाहिए जीईसी समस्तीपुर। चौंकिएगा मत, ओके, क्योंकि इसका सीधा सा कारण है कि इसकी क्लासेस एमआईटी मुजफ्फरपुर में चलती है बस। और इसके बाद जो मैं मीन्स सुपौल तक जो मैंने लिस्ट बताई, ओके, वो थोड़ा कॉलेज के अपने परमानेंट कैंपस और हॉस्टल के हिसाब से बताया है मैंने। और उसके बाद, उसके बाद जो मैं लिस्ट बता रहा हूँ उनकी क्लासेस कहाँ चलती है, उसकी फैकल्टी कौन-कौन से होंगे, ओके। तो ये फैकल्टी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको आखिर पढ़ाने वाला कौन है। मीन्स अगर आप ये सोच लो कि आपके होम डिस्ट्रिक्ट में, अगर आपका होम डिस्ट्रिक्ट सपोज कीजिए कि कोई, कोई भी होम डिस्ट्रिक्ट है आपका और आप उस होम डिस्ट्रिक्ट में अगर अच्छे college means newly made college है, for example G C Vaishali, okay G C Vaishali है, तो वहाँ की जो है वो होम, अगर आप वैशाली के रहने वाले हो और वहाँ पे आपको अगर आपकी होम डिस्ट्रिक्ट है और आप सोचोगे कि मुझे वैशाली को ही फर्स्ट प्रायोरिटी में रखना है, तो फिर वो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा ऑप्शन नहीं होगा, ओके, क्योंकि आप अच्छे ऑप्शंस जो है वो मिस कर दोगे। उसके बाद मैं बात करता हूँ कि सुपौल तक मैंने आ गया था, वहाँ के बाद आता हूँ जी सी समस्तीपुर, क्योंकि समस्तीपुर की क्लासेस कहाँ चलती है, एम आई टी में, ओके। उसके बाद मैं आता हूँ कि अरवल या फिर जहानाबाद, ओके, अरवल और जहानाबाद, अरवल और जहानाबाद इसलिए क्योंकि इसकी क्लासेस जो है वो गया में चलती है, तो गया में चलती है, इस वजह से मैं इसे अरवल या फिर जहानाबाद को रखना चाहूँगा। उसके बाद मैं आता हूँ मधुबनी, ओके, मधुबनी, मधुबनी इसलिए क्योंकि इसकी क्लासेस जो है वो दरभंगा में चलती है, ओके। आप नाम अपना देख लें, जी सी मधुबनी है या फिर जो भी हो, मधुबनी की जो क्लासेस, मधुबनी की जो क्लासेस है वो दरभंगा में चलती है। उसके बाद आती है W C G E C West Champaran, okay, G W G E C West Champaran, West Champaran की क्लासेस जो है वो मोतिहारी में चलती है। उसके बाद आती है बख्तियारपुर में जो क्लासेस चलती हैं वो भोजपुर और बक्सर की, तो बक्सर और भोजपुर की जो क्लासेस है वो बख्तियारपुर में चलती है। तो ये सभी जो कॉलेजेस हैं ये सभी को आप लिस्ट वाइज अभी मैंने जो बोलते जा रहा हूँ आप इसे कॉपी पे आई होप कि लिखते जा रहे होगे। तो बक्सर और भोजपुर हो गई, जो जो कि बख्तियारपुर में। उसके बाद आप लिख सकते हो औरंगाबाद। औरंगाबाद इसलिए क्योंकि इसकी क्लासेस जो है वो सासाराम में चलती है। ओके, अब देखिए जो क्लासेस का चलना है, ये अगर आप सोचिए कि अगर जैसे कुछ ऐसी भी कॉलेजेस हैं जिनकी क्लासेस पॉलिटेक्निक कॉलेज में चलती है, और कुछ ऐसी भी कॉलेजेस हैं जिनकी क्लासेस इंजीनियरिंग कॉलेज में चलती है, और कुछ ऐसी भी कॉलेजेस हैं जिनकी क्लासेस में वो कोई भी नियरेस्ट उन्होंने टेम्प्रेरी कैंपस चूज़ किया है। तो आप ही सोचिए कि अगर कोई टेम्प्रेरी कैंपस है और वहाँ पर अगर आपको मीन्स बाद में शिफ्ट कराया जाएगा तो वो अच्छा है कि आप इंजीनियरिंग कॉलेज में हो। ओके, मीन्स आप समझ रहे हो बात को। अगर आप एमआईटी के स्टूडेंट के साथ मिलकर पढ़ोगे और अगर आप समस्तीपुर आपको अलॉट हुआ है तो आप एमआईटी के स्टूडेंट्स के साथ मिलकर पढ़ोगे, तो ये बहुत अच्छा है कि एमआईटी की सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल मुहैया कराई जाएंगी। सारी नहीं होगी लेकिन कुछ तो कुछ मैक्सिमम तो होगा। ओके, तो इस वजह से मैं इस बात पे बहुत प्रायोरिटी दूंगा कि अगर आपने टॉप जो मैंने बताया उस सभी के बाद जो ये कॉलेजेस आ रही हैं तो उन सभी को आप ऐसे भरो कि उनकी क्लासेस चलती कहाँ हैं, कौन से फैकल्टी आपको पढ़ाने वाला है, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिलने वाला है। तो ये सभी आप सभी को बात ध्यान देनी है। तो I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद जो कुछ ऐसी भी कॉलेज है, अब देखिए पॉलिटेक्निक कॉलेज में अगर आप जिसकी क्लासेस चलते होंगे वहाँ पे जो आप बच्चों से मिलोगे तो वहाँ वो यूजुअली जो बच्चे होंगे पॉलिटेक्निक के होंगे। ओके, और यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज में बीटेक के होंगे, तो आपको एक अच्छा माहौल भी मिलेगा। तो इस बात को मैंने बहुत ज़्यादा कंसिडर करके प्रायोरिटी चूज़ की है। ओके, उसके बाद मैं बात करता हूँ कि पॉलिटेक्निक कॉलेजेस में जो क्लासेस चलती हैं उन सभी को आप भी भर सकते हो। अभी तक जो मैंने बताया, अभी तक जो मैंने बताया उसको एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। फर्स्ट नंबर पे भागलपुर हो गई, एमआईटी। थोड़ा सा मैं पॉज ले लेके बोलूँगा ताकि आप एक बार मैच कर सका कर पाओ या फिर लिख पाओ। Bhagalpur, MIT, Gaya, NCE Chandi, MCE Motihari, Darbhanga, LNJPIT Chhapra, Purnia, Sasaram, Bakhtiyarpur, Supaul, Samastipur, Arwal, Jehanabad, Madhubani, GEC West Bengal, Buxar, Bhojpur, Aurangabad और फाइनली जो है वो अब मैं आता हूँ वो सभी कॉलेजेस पे जिनकी क्लासेस जो है वो पॉलिटेक्निक कॉलेजेस में चलती हैं। और पॉलिटेक्निक कॉलेजेस में कौन एक और है, ओके मैं इसके बारे में कंफर्म नहीं हूँ, जमुई और मुंगेर के बारे में। ओके, आप एक बार इसको देख लेना, इसके बारे में थोड़ा रिसर्च कर लेना। मैं बहुत इस पर खोजा लेकिन मुझे उतना डेटा नहीं मिल पाया। ओके, तो आप जमुई और मुंगेर के बारे में थोड़ा देख लेना। उसके बाद मैं आता हूँ वैसे कॉलेजेस जो कि पॉलिटेक्निक कॉलेज, वैसे इंजीनियरिंग कॉलेज जिनकी क्लासेज जो है वो पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग कॉलेज में चलती हैं। तो ये सभी आ गई, सिवान, जमुई, खगड़िया, नवादा, शेखपुरा, वैशाली। पॉलिटेक्निक कॉलेज में अभी इससे पहले जो मैंने लिस्ट बताई थी वो सभी आप नोट कर लो, उसके बाद ये सभी कॉलेजेस को पढ़ना। ओके, पॉलिटेक्निक कॉलेजेस को सिवान, जमुई, खगड़िया, नवादा, शेखपुरा, वैशाली।
ओके, अब इसके बाद वैसे कुछ कॉलेजेस जिनकी अपनी परमानेंट कैंपस नहीं है, लेकिन वो नियर बाय कोई हाई स्कूल या फिर वहाँ पे कोई भी नियरेस्ट ऐसे चुन के बना दिया गया है जहाँ पे उसकी क्लासेस चल रही हैं। ओके, वो सभी कुछ कॉलेजेस हैं जैसे कि बांका, मधेपुरा, गोपालगंज, कैमूर, सीतामढ़ी और कटिहार। तो I am not that much sure about Katihar, लेकिन आप एक बार इसको रिसर्च कर लेना। लेकिन ये सभी जो कॉलेजेस बताई उसे आप नीचे ही रखो तो ज़्यादा सही है। अराउंड मैंने thirty four to thirty five colleges के बारे में लिस्ट दिया और आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपकी रैंक फाइव थाउजेंड के अंदर है तो आपको विद इन टॉप टॉप जो अराउंड मैं बात करता हूँ कि टॉप फिफ्टीन कॉलेज में तो आपको आराम से कोई भी ब्रांच मिल जानी चाहिए। ओके, कोई ना कोई आपको मिल ही जाएगी, कोई नहीं कोई ना कोई, okay means any one. Okay, अब आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि, और ये जो मैंने रेफरेंस लिया कि कौन-कौन से बेसिस पे मैंने ये जो कॉलेज की लिस्ट जो है वो डिसाइड की, ये इसका वीडियो का डिस्क्रिप्शन भी मैंने लिंक भी जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो वो भी देख सकते हैं कि एक कॉलेज डिसाइड कैसे करना चाहिए, एक अच्छा कॉलेज, ताकि आपको बहुत अच्छा कॉलेज मिल सके और अपनी चॉइसेस में आप उन सभी कॉलेजेस को रख सकें। ओके, तो आई होप कि आप सभी को समझ में आया होगा कि कौन-कौन से कॉलेज के चॉइसेस हैं जो कि आपको भरने हैं। और फिर मैं लगातार वीडियोस बनाता रहूँगा आपके बिहार इंजीनियरिंग के Choice Filling पर, और जो जैसे जैसे जो अलॉटमेंट लेटर आएगी उसके बाद फर्स्ट राउंड आएगा उस सभी पे भी मैं आप सभी को गाइड कर, गाइड करता रहूँगा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और फिर मिलते हैं किसी फिर नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही अच्छे वीडियो के साथ। तो फिर मिलते हैं, have a have a good day and please subscribe to the channel NyaNew.